हज़ारों काम मोहब्बत में हैं मज़े के दाग, जो लोग कुछ नहीं करते कमाल करते हैं। बुलबुल-ए-हिंद, जहान-ए-उस्ताद और दबीर-उद्दौला जैसे लक़ब से नवाजे गए daagh dehlvi उर्दू के सबसे लोकप्रिय शायरों में से एक हैं। उनकी शायरी में दिल्ली की तहजीब, ज़िंदगी के दर्द और मोहब्बत में मिली रुसवाई की झलक देखने को मिलती है। आदाब, नमस्कार, मैं Sakib Alfaaz के इस एपिसोड में आज बात नवाबी अंदाज वाले उर्दू अदब के मशहूर शायर daagh dehlvi के बारे में। लेकिन उससे पहले एक अपील, अगर आप गैर ज़रूरी खबरों के शोर में ऐसे ज़रूरी जज्बात सुनना चाहते हैं, ज़िंदगी को संवारने वाले साहित्य और अदब का संग चाहते हैं, तो the Quint के मेंबर बनिए। इसके लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करें। 25 मई 1831 को दिल्ली में पैदा हुए daagh dehlvi का असली नाम nawab mirza khan था। उनकी ज़िंदगी का बेहतरीन वक्त लाल किला के माहौल में गुजरा। ऐसे रंगीन और अदबी माहौल में उनको शायरी का शौक़ पैदा हुआ और उन्होंने ज़ौक़ को अपना गुरु बना लिया। daagh dehlvi की शायरी में चुस्ती, शोखी और मुहावरों का ख़ास इस्तेमाल देखने को मिलता है। उन्होंने आशिकाना जज्बात के साथ मनोवैज्ञानिक नज़रिए को भी अपनी शायरी का हिस्सा बनाया। मोहब्बत का असर जाता कहाँ है, हमारा दर्द सर जाता कहाँ है, दिले बेताब सीने से निकलकर चला है तू किधर जाता कहाँ है, अदम कहते हैं उस कूचे को ए दिल, इधर आ बेखबर जाता कहाँ है। कहा जाता है कि daagh dehlvi ने उर्दू गज़ल को एक नया लहजा दिया और साथ ही उसे उर्दू के आसान Alfaaz में ढालने का काम किया। उनकी शायरी की नई रुत पूरे हिंदुस्तान में मशहूर और मकबूल हुई। उनके शागिर्दों की तादाद हज़ारों में हुआ करती थी। इसमें फ़कीर से लेकर बादशाह तक और विद्वान से लेकर जाहिल तक हर तरह के लोग शामिल होते थे। उर्दू है जिसका नाम हम ही जानते हैं दाग, हिंदोस्तां में धूम हमारी ज़बां की है। साल अठारह सौ सत्तावन में वो दौर भी आया जब हिंदुस्तान में अंग्रेज़ों के खिलाफ विद्रोह हुआ। इस दौरान daagh dehlvi दिल्ली छोड़कर रामपुर चले गए, जहां वो नवाब यूसुफ अली ख़ान के मेहमान की तरह रहे। दिल्ली छोड़कर जाने पर वो लिखते हैं, दिल्ली से चलो दाग करो सैर दकन की, गौहर की हुई कद्र समंदर से निकलकर। daagh dehlvi ने रामपुर में कई साल गुजारे और वो अपनी शोहरत में इजाफा करते रहे। और एक वक्त ऐसा भी आया जब उन्होंने हैदराबाद कूच किया। हैदराबाद में वो नवाब महबूब अली खां के पास पहुंचे। हैदराबाद के नवाब ने ही उनको बुलबुल-ए-हिंद, जहान-ए-उस्ताद, दबीर-उद्दौला, नाजिम जंग और नवाब फसीह उल मुल्क के खिताबात से नवाजा। daagh dehlvi के कुछ और शेर इस तरह हैं, जिसमें लाखों बरस की हूरें हों, ऐसी जन्नत को क्या करे कोई, फलक देता है जिनको ऐश उनको गम भी होते हैं, जहां बजते हैं नक्कारे वहीं मातम भी होते हैं।
नवाब मिर्ज़ा daagh dehlvi यकीनन एक बड़े शायर और बड़े मारूफ शायर और जिनका यानी ख़िताब फ़सीहुल मुल्क था। तो उनकी शायरी में गोया कि जो उनकी वाबस्तगी थी, यानी दिल्ली में तो पैदा हुए लेकिन जो दीगर रियासतों से उनकी वाबस्तगी थी, दीगर मराकज़ से, मसलन रामपुर और हैदराबाद में, आखिरी उम्र में तो हैदराबाद में उन्होंने बहुत वक्त गुजारा। तो इस तरह से यानी क़िले मुअल्ले में तो उनकी शायरी के मुतालिक ये कहा जा सकता है कि यानी ज़बान की सेहत पर और उसकी बंदिश और यानी सादगी पर और यानी बामुहावरा ज़बान होने पर ये सब यानी खूबियाँ हैं और जो जिस पर वो इसरार करते थे दाग़। तो यकीनन ये कहा जाता है कि जो मुख्तलिफ़ दरबारों से उनकी वाबस्तगी थी उसके नतीजे में ये, और फिर ये कि दरबार से वाबस्तगी में ये कहना चाहिए कि क़िले मुअल्ले में जब वो थे तो वहाँ उनको गालिब और मोमिन और शेफ्ता और तमाम जो दीगर उनके कंटेम्प्रेरीज़ और मुआसरीन थे तो उनकी सोहबत हासिल हुई daagh dehlvi को, और उन्होंने उन सब से यानी कसब फ़ैज़ किया, बल्कि उस्ताद शेख इब्राहीम ज़ौक़ से भी शागिर्दी का उनको शर्फ़ हासिल रहा।
एक बार daagh dehlvi अजमेर गए और जब वो वहाँ से वापस आने लगे तो उनके शागिर्द नवाब अब्दुल्ला खान ने कहा कि उस्ताद आप जा रहे हैं, जाते हुए अपनी निशानी तो देते जाइए। ये सुनकर दाग़ ने कहा, दाग़ क्या कम है निशानी का यही याद रहे। इसी तरह दुनिया को अपनी निशानी देते हुए daagh dehlvi ने 1905 में हैदराबाद में रहते हुए इस दुनिया को अलविदा कह दिया, लेकिन उनकी कलम से निकली उनकी निशानियाँ आज भी हमारे बीच मौजूद हैं।